तो दोस्तों doji Candles में किसी भी और कैंडलस्टिक की तरह सिर्फ दो मेन कंपोनेंट्स होते हैं। Number one is the wick और shadow and number two is the body of the candlestick. तो जो विक होती है दोस्तों, उससे हमारा मतलब है जो ऊपर नीचे आपको जो थिन लाइंस देखने को मिलती हैं कैंडलस्टिक में, वो विक होती हैं। और जो बॉडी होती है कैंडलस्टिक की दोस्तों, वो किसी भी और कैंडलस्टिक की तरह आपको पर्टिकुलर कैंडल की जो ओपनिंग और क्लोजिंग प्राइस है उसके बारे में बताती है। जो doji Candlesticks होती हैं वो तीन प्रकार की होती हैं, तीन तरीके की doji Candlesticks होती हैं। सबसे पहले होती है body placed in the middle, मतलब ऐसी doji कैंडलस्टिक जिसमें उसकी जो बॉडी है वो सेंटर में प्लेस्ड है। और दूसरी होती है body placed at the bottom of the candlestick, एक ऐसी doji कैंडलस्टिक जिसमें जो बॉडी है कैंडल की वो एकदम बॉटम साइड पर प्लेस्ड है। और तीसरे तरीके की जो doji कैंडलस्टिक होती है वो होती है जिसमें कैंडल की जो बॉडी है वो उसके टॉप साइड पर प्लेस्ड होती है। तो अभी तक जितने भी आपने यूट्यूब वीडियोस या फिर बुक्स आपने पढ़ी होंगी उसमें doji कैंडलस्टिक के बारे में आपने सुना होगा कि doji Candles के अलग अलग नाम सुने होंगे आपने, जैसे कि dragon fly doji, grave stone doji, long legged doji, doji cross candle. तो चीज़ों को इतना ज़्यादा कॉम्प्लिकेट करने की ज़रूरत नहीं है। अगर हम लोग इसको बहुत सिंप्लीफाइड वे में समझना चाहें तो भी पॉसिबल है। और अगर हम लोगों को किसी भी candlestick pattern के पीछे का बेसिक इंटरप्रिटेशन, बेसिक मीनिंग अगर हमें समझ में आता हो कैसे निकाला जाता है, तो फिर हम लोग किसी भी पैटर्न को बहुत ईजिली ट्रेड कर लेंगे। हमें कोई भी हमें पैट candlestick Patterns के नाम याद करने की या उनके विजुअल रिप्रेजेंटेशन याद करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो वो कैसे करना है वो मैं आपको अब बताता हूँ। उसके लिए चलिए सबसे पहले हम लोग चलते हैं बैंक निफ्टी के चार्ट पर। और बैंक निफ्टी के चार्ट पर हमें सबसे पहले वन आवर चार्ट खोल लेना है। जब हम वन आवर चार्ट ओपन कर लेंगे तो हमें यहाँ पर कुछ सपोर्ट और रेजिस्टेंस एरिया मार्क कर लेने हैं। अब जो सपोर्ट और रेजिस्टेंस एरिया होते हैं दोस्तों, इसको मार्क करना बहुत ही ईजी है। आप किसी भी ट्रेडिंग सॉफ्टवेयर आप यूज़ करते होगे, चाहे ट्रेडिंग व्यू डॉट कॉम हो या इन्वेस्टिंग डॉट कॉम हो, तो वहाँ पर आप टूल्स में जाओगे, टूल्स में जाओगे तो आपको वहाँ पर horizontal ray, horizontal line, trend line या फिर रेक्टेंगल, ये चार चीज़ें हैं जिसका कि इस्तेमाल करके आप लोग सपोर्ट, रेजिस्टेंस या फिर सप्लाई और डिमांड जोन्स भी जिसको हम बोलते हैं, वो दोनों एक ही चीज़ें होती हैं, तो आप इनको बहुत ईजिली ड्रॉ कर सकते हो। तो हम लोग यहाँ पर इस्तेमाल करने वाले हैं, लेट्स यूज़ हॉरिजॉन्टल रे। जब हमने इसको, इसको सेलेक्ट कर लिया, उसके बाद जैसे हमें मान लीजिए सपोर्ट लेवल ड्रॉ करना है, तो हमें सिर्फ किसी कैंडलस्टिक में जो जो पीक्स बनी है दोस्तों, उन पीक्स के हाई और लोस को हमें कनेक्ट करना होता है। तो सपोर्ट ड्रॉ करने के लिए हम लोग क्या कनेक्ट करेंगे, हम लोग उन पीक्स के लोस को कनेक्ट करेंगे। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि ये जो पीक है दोस्तों, यहाँ पर यहाँ पर एक डोजी फॉर्म हुई है और इस डोजी कैंडल का जो लो है वहाँ पर हम लोग इसको प्लेस कर देंगे अपने सपोर्ट को। यहाँ पर जो हमने लो कनेक्ट किया है doji कैंडल का, उसके जस्ट लेफ्ट हैंड साइड पे एक कैंडल स्टिक है, वहाँ पर हम उस कैंडल स्टिक की बॉडी जो है, उस बॉडी का जो बॉटम पार्ट है हम उसको कनेक्ट कर देंगे।
हॉरिजॉन्टल रेस से। तो आप देखेंगे कि हमारे पास दो सपोर्ट एरिया बैंक निफ्टी के आवरली चार्ट पर हमने ड्रॉ कर लिए हैं। अब दोस्तों हम लोगों को यहाँ पर रेजिस्टेंस लेवल मार्क कर लेने हैं। तो रेजिस्टेंस लेवल के लिए हम लोग जैसे हम लोगों ने बॉटम साइड्स पे पीक्स को कनेक्ट किया था, ऐसे हम लोग टॉप साइड पे पीक्स को कनेक्ट कर देंगे। तो यहाँ पर आप देखेंगे जो टॉप साइड पे जो पीक थी उस कैंडलस्टिक का जो विक है, यानी जो ऊपर का जो हाई बना था, हमने उसके ऊपर इस लाइन को प्लेस कर दिया। आपकी कन्वीनियंस के लिए इस लाइन का कलर मैं रेड कर देता हूँ, तो आपको पता चल जाए कि ये रेजिस्टेंस लेवल हमने यहाँ पर ड्रॉ करा है। और यहाँ पर दोस्तों जैसे आपको कुछ लेवल्स देखने को मिल रहे हैं, मान लीजिए मल्टीपल लेवल्स आपको देखने को मिल रहे हैं एक ही जगह पे। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं वन टू थ्री फोर काफ़ी सारे पीक्स एक ही साथ बने हुए हैं। तो यहाँ पर दोस्तों हम लोग रेक्टेंगल टूल का इस्तेमाल कर सकते हैं। मल्टीपल जब पीक्स को और हमें कैंडलस्टिक बॉडीज को कनेक्ट करना हो तो हम लोग रेक्टेंगल टूल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने सबसे पहले रेक्टेंगल को सेलेक्ट किया, उसके बाद मैंने क्लिक करा। जिस तरीके से हमने अपनी जो दो लाइंस ड्रॉ करी थी सपोर्ट और रेजिस्टेंस के लिए, उसी तरीके से हमने रेक्टेंगल टूल को सिर्फ ड्रैग करके कैंडलस्टिक के जो विक्स का जो हाई बना था और जो उनकी बॉडी का जो टॉप साइड था उसको हमने कनेक्ट कर दिया। तो हमारे पास एक रेजिस्टेंस लेवल ड्रॉ हो गई यहाँ पर। अब हमें यहाँ पर कुछ सपोर्ट लेवल देखने को मिल रहे हैं इस जगह पर। तो यहाँ पर भी हम लोग सेम चीज़ करेंगे दोस्तों। सपोर्ट लेवल ड्रॉ करने के लिए क्या करेंगे, जो विक्स का लो है उसको हम लोग कैंडलस्टिक के विक्स को और, और जो बॉडीज का जो बॉटम साइड है उसको हम लोग कनेक्ट कर देंगे। तो हमारे सपोर्ट लेवल यहाँ पर ड्रॉ हो जाएंगे। तो हमारे पास कुछ सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल हमने इस तरीके से ड्रॉ कर लिए दोस्तों। सबसे पहले सपोर्ट एरिया का काम क्या होता है दोस्तों, सपोर्ट एरिया का काम ये होता है कि जब किसी स्टॉक की प्राइसेस में बहुत ज़्यादा फॉल आ गया हो और जब वो अपने सपोर्ट एरिया या डिमांड जोन के पास पहुंचती हैं तो ऐसा एक्सपेक्ट करते हैं कि प्राइसेस वहां से रिटेस्ट करके ऊपर की तरफ जाएंगी, वापस एक रिवर्सल आएगा और प्राइसेस में एक रिकवरी आते हुए देखने को मिलेगी। कहीं पर भी दोस्तों अगर एक एग्जिस्टिंग लो आपको दिख रहा हो चार्ट्स पर और लोस के पास से अगर आपको प्राइसेस में रिकवरी आते हुए देखने को मिल रही हो तो आप ऐसा मान के चल सकते हैं कि वहां पर एक सपोर्ट एरिया एग्जिस्ट करता है। और इसी तरीके से आपको किसी चार्ट पर कोई एरिया है, अगर वहां पर आपको प्राइसेस में वहां से एक फॉल आते हुए देखने को मिल रहा हो तो आप मान के चल सकते हैं कि उस एरिया में एक रेजिस्टेंस एग्जिस्ट करती है। एक बार जब हमने ये सपोर्ट और रेजिस्टेंस एरिया हमें ड्रॉ करना अच्छे से आ गया, उसके बाद हम लोग कोई भी candlestick pattern बहुत ईजिली ट्रेड कर सकते हैं। अब आप देखिए जैसे ये सपोर्ट एरिया है, यहाँ पर इस सपोर्ट एरिया के पास जब एक शॉर्ट बॉडी आप देख सकते हैं, एक sort of a dragon fly doji candlestick form हुई है, एक हैमर कैंडलस्टिक भी आप कह सकते हो या इसे आप एक ड्रैगन फ्लाई डोजी भी कैंडल भी कह सकते हो। ये जो कैंडलस्टिक यहाँ पर फॉर्म हुई दोस्तों, उसके बाद एक यहाँ पर प्राइसेस में एक शार्प रिकवरी आई। तो यहाँ पर हम ये मान के चल सकते हैं कि जब कभी भी कोई doji candlestick हमें किसी इंपॉर्टेंट सपोर्ट एरिया के पास फॉर्म होते हुए देखने को मिलेगी तो वहाँ पर हम ऐसा मान के चल सकते हैं कि वहाँ पर बुल्स काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, मतलब बायर्स काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है और अब प्राइसेस में एक बुलिश रिवर्सल आते हुए देखने को मिल सकता है, प्राइसेस में एक शार्प अपमूव आते हुए देखने को मिल सकता है। ठीक है, उसी तरीके से आप यहाँ पे देखोगे मल्टीपल ओकेजन्स में जब भी दोस्तों doji candlestick किसी इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस एरिया के नीचे फॉर्म हुई, जैसे आप यहाँ देख सकते हो नंबर वन, यहाँ पर एक एग्जांपल के तौर पर यहाँ पर हमें एक ग्रेवस्टोन डोजी बनते हुए देखने को मिली, एक डोजी क्रॉस यहाँ पर बनते हुए देखने को मिली, एक डोजी क्रॉस कैंडलस्टिक हमें यहाँ पर बनते हुए देखने को मिली। मतलब मल्टीपल ओकेजन्स पे आप चार्ट में देख सकते हो कि जब रेजिस्टेंस एरिया के नीचे आपको एक doji candlestick बनते हुए यहाँ देखने को मिल रही है। तो जब जब दोस्तों यहाँ पर एक doji candlestick फॉर्म हो रही है, उसके बाद प्राइसेस में क्या हो रहा है, एक शार्प डाउन मूव आ रहा है, प्राइसेस में गिरावट आ रही है। तो इसी तरीके से जैसे हमने अभी सपोर्ट एरिया के कॉन्सेप्ट को समझा, उसी तरीके से दोस्तों यहाँ पर हम ये मान के चल सकते हैं कि जब भी एक doji candlestick एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल के नीचे फॉर्म होगी तो आप ये मान के चलोगे कि यहाँ पर अब प्राइसेस में एक भारी गिरावट आ सकती है। ठीक है, इतना आपको समझ में आ गया अभी तक? अगर आपको सब कुछ अच्छे से समझ में आ रहा है तो नीचे कमेंट्स करके तुरंत बताइए, अगर नहीं भी समझ में आ रहा है, कोई डाउट्स हैं तो वो भी आप Video को पॉज करिए और नीचे कमेंट करके अपने डाउट्स मेरे साथ शेयर करिए। Doji candlestick का जो बेसिक रिप्रेजेंटेशन है वो मैंने आपको बता दिया। तो अगर आप इसको सीख जाते हो कि सपोर्ट और रेजिस्टेंस एरिया आपको कैसे ड्रॉ करना आता है, तो आप लोग किसी भी candlestick pattern को बहुत ईजिली ट्रेड कर लोगे। लेकिन क्या सही में दोस्तों ये इतना ज़्यादा आसान है? यहाँ पर एक प्रॉब्लम है, और प्रॉब्लम ये है कि जैसे आप चार्ट्स पर दोबारा से फोकस करिए तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि कई बार ऐसा हुआ है, मल्टीपल ओकेजन्स पे ऐसा हुआ है कि जब जब यहाँ पर डोजी कैंडल फॉर्म हुई है तो ये डोजी कैंडल फॉर्म होने के बाद इमीडिएटली, जैसे मान लीजिए रेजिस्टेंस की बात करते हैं, तो जब जब यहाँ पे एक doji candlestick फॉर्म हुई है तो इमीडिएटली प्राइसेस में एक रिवर्सल नहीं आया है, इमीडिएटली प्राइसेस में रिवर्सल नहीं आया है। पहले प्राइसेस कुछ यहाँ पर कुछ समय के लिए कंसोलिडेट करते हुए देखने को मिली है, मतलब प्राइसेस में एक ठहराव आते हुए देखने को मिला, उसके कुछ देर बाद प्राइसेस में फॉल आया। इसी तरीके से कई बार ऐसा हुआ है कि एक सपोर्ट एरिया के पास यहाँ पर आप देखोगे एक doji candlestick बनी, उसके बाद प्राइसेस इमीडिएटली ऊपर की तरफ नहीं गई, पहले यहाँ पर हमें कुछ कंसोलिडेशन आते हुए देखने को मिला, उसके बाद एक शार्प अप मूव या फिर आप कह सकते हो बुलिश रिवर्सल आते हुए देखने को मिला। दोस्तों अगर इस तरीके का सेटअप अगर मार्केट में बनता है और आप उसमें एक रिवर्सल साइड का ट्रेड ले लेते हो बेस्ड ऑन कि एक doji candlestick कहाँ पर फॉर्म हो रही है, तो फिर आप उस, ऐसा भी हो सकता है कि आप उस ट्रेड में फंस जाओ, आप उस ट्रेड से बाहर ही ना निकल पाओ या आपके पैसे उसमें फंस जाएं और आप कोई अच्छे ट्रेड अपॉर्चुनिटी मिस कर जाओ। तो इस प्रॉब्लम को दोस्तों, इस प्रॉब्लम का बहुत अच्छा सा एक सिंपल सा सॉल्यूशन है हमारे पास, वो मैं आपको अभी इस Video में बताऊंगा। तो वो सिंपल सी दोस्तों कॉन्सेप्ट ये है जो मैं आपके साथ शेयर करना चाह रहा हूँ, वो ये है कि यहाँ पर आपको इतना देखना है कि जब भी doji candlestick for example resistance की बात करते हैं, तो जब doji candlestick किसी रेजिस्टेंस के नीचे फॉर्म हो तो आपको इमीडिएटली शॉर्ट साइड का ट्रेड नहीं प्लेस करना है, आपको वेट करना है पहले एक कंफर्मेशन कैंडलस्टिक के फॉर्म होने का। तो मान लीजिए रेजिस्टेंस के नीचे फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर एक ब्लू डोजी कैंडल फॉर्म हुई, ठीक है। अब इस डोजी कैंडल के फॉर्म होते ही आपको इमीडिएटली रेजिस्टेंस के नीचे डोजी कैंडल फॉर्म होते ही आपको इमीडिएटली शॉर्ट साइड का ट्रेड नहीं प्लेस करना है, आपको पहले वेट करना है एक कंफर्मेशन कैंडलस्टिक के फॉर्म होने का। अब ये कंफर्मेशन कैंडलस्टिक क्या होगी?
अब जैसे आप लोग रेजिस्टेंस के नीचे डोजी के फॉर्म होने के बाद शॉर्ट साइड का ट्रेड ले रहे हैं, तो यानी सेलिंग का ट्रेड आप ले रहे हो, ठीक है, तो उसके लिए आपको कंफर्मेशन यानी आपको एक सेलिंग कैंडल का फॉर्म होने का वेट करना है, एक बिग रेड कैंडल के फॉर्म होने का वेट करना है, और उस कैंडल स्टिक में आपको दो चीज़ें मेक श्योर करनी है। वो दो चीज़ें ये हैं कि वो जो सेलिंग कंफर्मेशन कैंडल स्टिक है जब वो फॉर्म हुई हो आपको वॉल्यूम्स में इंक्रीज आते हुए देखने को मिलना चाहिए, और वो जो कंफर्मेशन कैंडल स्टिक आपकी फॉर्म हुई है, जो red bearish confirmation candlestick form हुई है, आपको इतना मेक श्योर करना है उसके पहले की जो doji Candlestick है वो कंफर्मेशन कैंडलस्टिक का जो क्लोज है वो डोजी कैंडल के लो के नीचे बंद हुआ हो, मतलब कंफर्मेशन कैंडलस्टिक doji कैंडल के लो के नीचे बंद होनी ज़रूरी है। बस ये दो चीज़ें आपको देखनी है, number one is the volume और कंफर्मेशन कैंडल doji कैंडल के लो के नीचे बंद हुई हो। उसी तरीके से अगर आप सपोर्ट एरिया पे मान लीजिए आपको लॉन्ग साइड का यानी बाइंग का ट्रेड करना है, तो जब doji कैंडलस्टिक फॉर्म हो गई उसके बाद इमीडिएटली आपने बाइंग साइड का ट्रेड नहीं लिया, आपने पहले वेट करा एक कंफर्मेशन कैंडलस्टिक फॉर्म होने का, जैसे इस इंस्टेंस पे हमें यहाँ पे फॉर्म होते हुए देखने को मिला। पहले कुछ दो doji candlestick फॉर्म हुई, उसके बाद एक big blue buying confirmation candlestick form हुई वॉल्यूम्स में इंक्रीज के साथ, उसके बाद बैंक निफ्टी में एक बहुत अच्छा अपमूव आते हुए हमें देखने को मिला और प्राइसेस काफ़ी अच्छे तरीके से यहाँ पर रिकवर करते हुए हमें देखने को मिली। तो दोस्तों इस सिंपल से कॉन्सेप्ट को, मतलब मैंने आपको कॉन्सेप्ट बताया कि doji candlestick plus confirmation candlestick, इस सिंपल से कॉन्सेप्ट को आप समझने के बाद आप बहुत इजीली doji कैंडलस्टिक्स को ट्रेड कर सकते हैं। अब आपको doji कैंडलस्टिक्स के आपको वेरियस कॉम्बिनेशंस देखने को मिलते होंगे। अगर आप गूगल पर doji candlestick patterns सर्च करते हैं तो वहाँ पर आपको बहुत सारे नाम देखने को मिलेंगे। वहाँ पर आपको देखने को मिलेगा doji star pattern, abandoned baby pattern, morning star pattern, tri star pattern, harami cross pattern. तो इस तरीके के कई सारे आपको डोजी से संबंधित पैटर्न्स देखने को मिलेंगे। लेकिन दोस्तों एक बात मैं आपको बताना चाहूँगा, एक सिंपल सा यहाँ पर एक हैक है, एक सिंपल सी ट्रिक है। वो ट्रिक क्या है, वो ये है कि जितने भी ज़्यादा पैटर्न्स आप देखते हो ना डोजी कैंडलस्टिक्स के ऊपर जो रिलेटेड उनसे पैटर्न्स होते हैं, ये ज़्यादातर कुछ नहीं होते हैं, ये सिर्फ एक doji कैंडलस्टिक और एक कंफर्मेशन कैंडलस्टिक के कॉम्बिनेशन से बने हुए होते हैं। इस सिंपल से कॉन्सेप्ट को अच्छे से समझ जाओगे तो आप इजीली ट्रेड कर पाओगे मार्केट्स में। आप लोग अगर अभी तक Video में बने हुए हैं तो मैं आप लोगों के साथ एक बहुत ही सीक्रेट प्राइस एक्शन कॉन्सेप्ट है जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। जो सीक्रेट प्राइस एक्शन कॉन्सेप्ट है वो ये है कि यहाँ पर हम लोग डेली चार्ट, हमें डेली चार्ट खोल लेना है किसी भी स्टॉक का, या फिर चलिए हम यहाँ पे बैंक निफ्टी की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे हमने बैंक निफ्टी का डेली चार्ट ओपन कर लिया। उसके बाद दोस्तों जैसे मैंने आपको बताया, आपको उसी सेम तरीके से दोस्तों आपको यहाँ पर सपोर्ट और रेजिस्टेंस एरिया मार्क कर लेने हैं। तो दोस्तों एक बार जब आप ये सपोर्ट और रेजिस्टेंस एरिया ड्रॉ कर लेंगे तो एक चीज़ आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी डेली चार्ट्स पर कि जब भी प्राइसेस में कोई बड़ा फॉल आया है उससे पहले हमें doji कैंडलस्टिक्स, मतलब एक रेजिस्टेंस एरिया के नीचे हमें डोजी कैंडल्स फॉर्म होते हुए देखने को मिली हैं, या शॉर्ट बॉडी कैंडल्स कह सकते हैं आप इसको, doji Candles कह सकते हैं, इसको स्पिनिंग टॉप कैंडलस्टिक्स भी बोलते हैं। कितना भी ज़्यादा कॉम्प्लिकेट करना चाहें चीज़ों को आप कर सकते हैं, लेकिन सिंप्लीफाइड वे में हम इसको doji Candles बोल सकते हैं, ठीक है। तो एक रेजिस्टेंस के नीचे एक short body doji candle form हुई, उसके बाद प्राइसेस में एक फॉल आया। उसी तरीके से जो हमने सपोर्ट एरिया मार्क करे हैं, जब प्राइसेस में एक अच्छा खासा अपमूव आया, एक अच्छी खासी रिकवरी आई, उससे पहले हमें सपोर्ट एरिया के ऊपर doji कैंडलस्टिक फॉर्म होते हुए देखने को मिली।
अब एक चीज़ मैं आपको और बताना चाहूँगा कि अगर सपोर्ट और रेजिस्टेंस एरिया ब्रेक होता है तो उनके रोल्स स्विच हो जाते हैं। अब यहाँ पर आप देखिए कि जब भी प्राइसेस में कोई बड़ा फॉल आया, रेजिस्टेंस के नीचे पहले एक शॉर्ट बॉडी doji कैंडल बनते हुए देखने को मिली, और जब भी प्राइसेस में कोई बड़ा अपमूव आया उससे पहले हमें एक शॉर्ट बॉडी doji कैंडल बनते हुए देखने को मिली एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट एरिया के ऊपर। तो यहाँ पर एक सिंपल सा कॉन्सेप्ट ये है दोस्तों कि डेली चार्ट्स पर जब भी आपको इस तरीके की शॉर्ट बॉडी कैंडल्स देखने को मिले, मतलब डेली चार्ट्स पर जो कैंडल स्टिक्स होती हैं वो आपको एंटायर डे का प्राइस एक्शन बता रही होती हैं। तो जब भी आपको डेली चार्ट्स पर doji candlestick या कोई शॉर्ट बॉडी कैंडलस्टिक फॉर्म होते हुए देखने को मिलती है तो उस तरह के प्राइस एक्शन को हम लोग बोलते हैं शॉर्ट डेज। और जब आपको इस तरह का प्राइस एक्शन देखने को मिले डेली चार्ट्स पर, यानी short days type of candlesticks देखने को मिले, तो आप ये मान के चल सकते हैं कि ये बहुत हाई पॉसिबिलिटी है कि नेक्स्ट डे आपको प्राइसेस में एक शार्प रिवर्सल आते हुए देखने को मिल सकता है। और ऐसा इसलिए है दोस्तों कि जो शॉर्ट डेज होते हैं ये आप बेसिकली इनडिसीजन को रिप्रेजेंट करते हैं मार्केट। तो एक अगर मार्केट टॉप पर आपको एक स्टेट ऑफ इनडिसीजन देखने को मिल रही है, यानी रेजिस्टेंस के नीचे स्टेट ऑफ इनडिसीजन देखने को मिल रहा है, तो इसका मतलब है कि हो सकता है कि प्राइसेस अब एक डाउन मूव शुरू हो जाए प्राइसेस, क्योंकि रेजिस्टेंस के नीचे ऐसी कैंडलस्टिक बनी थी। और इसी तरीके से अगर आपको एक सपोर्ट एरिया के ऊपर इस तरीके की कैंडलस्टिक बनने, बनते हुए देखने को मिल रही है, तो ये हो सकता है कि यहाँ पर भी एक स्टेट ऑफ इंडिसीजन है और हो सकता है कि यहाँ पर भी एक शार्प अब एक रिवर्सल आ जाए, प्राइसेस में एक रिकवरी आ जाए, एक बुलिश रिवर्सल आ जाए। तो इस Video के लिए इतना ही। अगर आप लोग प्राइस एक्शन के और भी ज़्यादा सीक्रेट कॉन्सेप्ट्स बहुत डिटेल में सीखना चाहते हैं तो जो आपकी एंड स्क्रीन पर एक Video आ रहा है या आप उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, आप इस Video को जाके चेकआउट करिए, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा आपको, trading psychology, trading strategies, price action secrets, concepts, तो ये सारी चीज़ें आपको सीखने को मिलेंगी। तो इस Video को आप लोग जाके देख सकते हैं। इस Video के लिए इतना ही। आप देख रहे थे Investonomics। My name is Saurabh, thank you very much.